दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, जब देश के भीतर सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक या फिर वैदेशिक नीति को लेकर भी सवाल उठने लगे हों और उन सवालों के दायरे में इस देश की जनता के सामने अगर किसी भी क्षेत्र से जुड़ा कोई मुद्दा उभर कर सामने आए और उस मुद्दे पर विरोध हो या संवाद हो, समाधान के लिए रास्ते खोजने का जिक्र हो या फिर उलझन क्यों आई है इस पर भी चर्चा हो, लेकिन तब तक कोई दूसरा मुद्दा उससे ज्यादा कहीं जटिल परिस्थितियों के साथ आपके सामने आकर खड़ा हो जाए तो आप क्या कहेंगे? कमोवेश देश की स्थिति यही है और इन स्थितियों के बीच देश के प्रधानमंत्री, प्रधान सेवक यह कह रहे हैं कि आपके पास कोई सुझाव है बजट के लिए तो आप हमें जरूर बताइए। हमें लगता है इस देश में मौजूदा वक्त की जो परिस्थितियां हैं उसमें सबसे बड़ा सुझाव इस सरकार के लिए तो यही है, वो अपनी गलतियों को मान ले और जब वो गलतियों को मानेगी तब वो सुधार की दिशा में जाएगी। किस तरीके से बीते छह बरस के दौर में कमोवेश हर क्षेत्र को जिस तरीके से चलाया गया और जिन परिस्थितियों में लेकर आ चुके हैं, वो सारी स्थितियां डराने वाली है। आज हम 10 गलतियां इस सरकार की पहले आपके सामने रखते हैं, जिससे आप समझ पाएंगे कि दरअसल इस देश की स्थिति आखिर ऐसी क्यों हो गई है। सबसे बड़ी स्थिति या देश में सबसे मौजूदा वक्त में इस देश की एग्रीकल्चर को चौपट किया गया। पहली गलती, एग्रीकल्चर चौपट से सीधा मतलब यह है कि जो इनपुट होता है और जो आउटपुट होता है, यानी खेती करने के लिए जो पूंजी लगती है वह इनपुट महंगा होता गया, बाजार में डिमांड कम होता गया और सस्ते में माल बेचने की स्थिति में किसान आ गया, तो इनपुट कॉस्टली हुआ है, आउटपुट सस्ता हुआ है। किसान क्या करे, खुदकुशी ना करे तो क्या करे। दूसरी स्थिति, इस देश में रियल एस्टेट और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को पूरी तरीके से चौपट किया गया। रियल एस्टेट को जो मदद के नाम पर पच्चीस हजार या पचास हजार करोड़ का जिक्र किया जाता है, रियल एस्टेट के भीतर का सच मौजूदा वक्त में यह है कि लगभग 25 लाख करोड़ की जरूरत उसको है, लेकिन वह स्थिति इस देश के भीतर अब है नहीं कि वह पूंजी आएगी कहां से। इतना ही नहीं, इसके समानांतर में जो टारगेट रखा गया कि हर को घर दे दिए जाएंगे, उस घर की परिस्थितियां भी यह है कि इस देश में लगभग 22 से 23 परसेंट तक ही घर बन पाए हैं, जो घर की तादाद आज की तारीख में लगभग 70 से 72 परसेंट होने चाहिए। यह रफ्तार है प्रधानमंत्री आवास योजना का। लेकिन रियल एस्टेट की एक अपनी इकोनॉमी होती है, उसे चौपट किया गया। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जितनी बड़ी तादाद में इस देश में न सिर्फ ऑर्गेनाइज सेक्टर काम करता है बल्कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर भी काम करता है, उसके पास आज की तारीख में काम नहीं है। और मशीन से मशीन तो बनाई नहीं जाती है, मशीन से प्रोडक्ट बनाया जाता है और जनता की हालत इतनी खस्ता कि अपने तौर पर उसके पास कोई अब डिमांड करने की स्थिति ही नहीं बनी है, तो फिर प्रोडक्ट बनेंगे कहां।
एग्रीकल्चर चौपट हुआ, रियल एस्टेट चौपट हुआ, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर चौपट हुआ और उसके बाद जीएसटी ने इस देश के व्यापारियों के सामने एक नया संकट पैदा कर दिया। जीएसटी जिस सोच और जिस दिशा के साथ क्रिएट किया जा रहा था कि इस देश में एक देश है तो एक ही टैक्स रहेगा, वह भी परिस्थितियाँ खत्म हो गई। कहीं ज़्यादा टैक्स और देना पड़ता है हर प्रोडक्ट को लेकर और व्यापारियों को हर माल के ऊपर लगने वाले टैक्स के मद्देनजर। जनता पर टैक्स का बोझ ज़्यादा है, जो माल उपजाता है, उत्पादित करता है, बाज़ार में भेजता है, उसे और ज़्यादा टैक्स के दायरे में और ज़्यादा टेक्निकली जटिल परिस्थितियों के साथ लपेटा जाता है। चौथी स्थिति, इस देश की बैंकिंग सर्विस को चौपट किया गया। यानी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के बाद की स्थिति यह है कि इस देश के जो सार्वजनिक बैंक हैं, उनके भीतर बड़ा संकट है। वो कॉमर्शियल काम छोड़कर इस सरकार की नीतियों को लेकर आगे बढ़ाने की स्थिति में ही अपने आप को लगाए रखते हैं, जिससे सरकार की जनधन योजना हो, उज्ज्वला योजना हो, मुद्रा योजना हो या जितनी भी योजनाएँ हो। उन योजनाओं के मद्देनजर उन्हें काम करना है। बैंकिंग सेक्टर ढहते ढहते स्थिति आ गई। एनपीए लगातार बढ़ते गया। बैंक के भीतर घपले घोटालों की परिस्थितियों में और इजाफा हो गया। इस देश के भीतर जब बेरोजगारी की परिस्थिति आई तो टेक्निकली यानी जो इंटेलेक्चुअली चीज़ें की जाती है, स्किल के साथ की जाती है, वह भी ई बैंकिंग के ज़रिए घपले घोटाले अपने चरम पर पहुँच गए हैं। पांचवी स्थिति इस देश में अनऑर्गेनाइज सेक्टर, जो नोटबंदी के बाद की परिस्थिति थी, जहाँ पर असंगठित क्षेत्र था, उसे पूरी तरीके से चौपट किया गया। यानी यह माना जाता है कि असंगठित क्षेत्र की एक अपनी पैरेलल इकोनॉमी होती है। वो अपनी जुगाड़ की परिस्थितियों के साथ इस देश की इकोनॉमी में मदद करता है और इस देश के उस बड़े तबके को कहीं रोज़गार देने की परिस्थितियों से जोड़ देता है, जहाँ पर देश में लगातार श्रमिक काम में लगे रहे। उसे आपने चौपट कर दिया। छठी स्थिति आई है नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी जो एनबीएफसी होती है, उसे आपने पूरी तरीके से खत्म कर दिया। सातवीं अज्ञानता की भाषा में अगर इसे हम समझे तो उस समय कहा गया था जिस समय नोटबंदी हुई थी, अब तो मालिक भी लाइन में है, लेकिन जमींदार भी लाइन में है, लेकिन यह किसी को समझ में नहीं आया कि यह कहने भर से आप जिस सैडिज्म को जीते हैं, उस सैडिज्म का दूसरा सच है कि इस देश की इकोनॉमी की दिशा में आपका ध्यान ही नहीं था। आपकी पूरी पॉलिटिक्स एक परपीड़क वाली थी। उस लिहाज से आप इस देश की सियासत को चला रहे थे। नौकरशाही की मोटी दीवार इसी दौर में खड़ी की गई। उस नौकरशाही के भीतर का सच है कि जो पसंदीदा के नौकरशाह थे, उन्हें आपने ऊपर से लेकर नीचे तक बनाया एक दीवार की तरह, और जो पसंदीदा नहीं थे उन्हें दरकिनार किया। और नौकरशाही अपने तौर पर इस देश को चलाए एक ऐसी व्यवस्था की गई, उसके टिप पर, पिरामिड की तरह टिप पर बैठे हुए पीएमओ रहा। और उसने अपने तरीके से चीज़ों को आर्थिक तौर पर इस देश में चलाना शुरू किया। उसके भीतर का करप्शन कभी इस देश के भीतर उस करप्ट परिस्थितियों के साथ सामने आ नहीं पाया जो चेक एंड बैलेंस करके बतलाता कि नीतियाँ फेल हैं तो उसके पीछे करप्शन है। यहाँ तो करप्शन भी वही कर रहा है, नीतियाँ भी लागू वो नहीं कर पा रहा है, या नीतियाँ लागू नहीं करते हुए बता भी वही रहा है कि हम नीतियों को लागू कर रहे हैं। आठवीं सिचुएशन इस देश में कॉर्पोरेट के साथ आई, जहाँ पर हेल्दी कॉम्पिटिटिव सिस्टम जो होना चाहिए, एक प्रतिस्पर्धा एक होनी चाहिए, वो आपने खत्म कर दी, सेलेक्टिव हो गए। इसीलिए अगर शेयर मार्केट के भीतर भी जिनके पैसे लगे हुए हैं वो झाँक कर बार बार देखते हैं कि अंबानी, अडानी या फिर टाटा के कुछ सेक्टर का पैसा या शेयर्स ऊपर चढ़ते हैं, लेकिन बारी सारी कंपनियाँ एक लिहाज से रो रही हैं। इस लिहाज से है कि वो रिस रहा है उसमें से खून। शेयर मार्केट की भी स्थिति ऐसी हो गई कि चंद कंपनियों की पूंजी और उनकी बढ़ती हुई पूंजी के आसरे उनका बढ़ता हुआ शेयर ही पूरे कॉर्पोरेट को संभालने का दावा कर रहा है और शेयर मार्केट उसके हिसाब से चल रहा है। आठवीं गलती जो इस दौर में हुई, नौवीं गलती जो इस दौर में हुई, उसमें जो लोग गवर्नेंस चलाना जानते थे बीजेपी के, क्योंकि 91 इकोनॉमिक रिफॉर्म के बाद से, 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म के बाद से इस देश के भीतर एक सिस्टमेटिक तरीके से एक लकीर खिंच रही थी। हर सरकार आती थी वो रिफॉर्म करती थी। इवन अटल बिहारी वाजपेयी की भी सरकार आई जो बीजेपी की सरकार थी, एनडीए की सरकार थी, कई पार्टियों का उसमें समावेश था, उसने भी उन चीजों को उस रूप में रखा जिससे इकोनॉमी उस रूप में चलती रहे। लेकिन जो गवर्नेंस संभाल सकते हैं उनको आपने दरकिनार किया मौजूदा वक्त में, चाहे वो यशवंत सिन्हा हो, अरुण शौरी हो, मुरली मनोहर जोशी हो, लाल कृष्ण आडवाणी हो, या ऐसे कोई भी नाम जो एक वक्त में इस देश की गवर्नेंस को चला रहे थे, मौजूदा वक्त में जिन हाथों के जरिए इस देश की गवर्नेंस को चलाने का जिक्र हुआ, वो उस गवर्नेंस को चलाएँ या फिर आपकी खुशी बरकरार रहे, इस दिशा में हँसते मुस्कुराते हुए तालियाँ पीटती रहे। ये एक स्थिति बीजेपी के भीतर रही। और दसवीं जो स्थिति थी उसमें सबसे बुरा मुश्किल यह था कि जो आरएसएस का एजेंडा था उसे बिना आरएसएस की सहमति या सरोकार के लागू किया गया, और गवर्नेंस जब लागू करने का जिक्र आया जो अलग-अलग पॉलिसीज के तहत था, उसमें आरएसएस को जोड़ दिया गया। यानी आरएसएस इस सरकार की हर नीति के पीछे खड़ी है, मैसेज ये गया, और आरएसएस के एजेंडे को उस सियासत को साधने के लिए किया गया जिसके जरिए आरएसएस के सरोकार इस समाज से खत्म हुए। आरएसएस अपने तौर पर सिर्फ सेना और उस भीड़ का हिस्सा बन गई जो इस सरकार के पीछे खड़ी थी। मसलन आरएसएस एफडीआई का विरोध करती थी, आरएसएस स्वदेशी के साथ खड़ी थी, आरएसएस डिसइन्वेस्टमेंट का भी विरोध करती थी, लेकिन इस दौर में एफडीआई हर क्षेत्र में इजाजत, चाहे वो माइनिंग का क्षेत्र हो या रक्षा का क्षेत्र हो।
मेक इन इंडिया ने स्वदेशी खत्म किया, अपने तरीके से किस रूप में टेक्नोलॉजी लानी है, उसको आगे बढ़ाना है, इस दिशा में आप आगे बढ़ते चले गए। डिसइन्वेस्टमेंट आपने सार्वजनिक उपक्रम का करना शुरू किया, नाजुक स्थिति हो गई है तो चलिए डिसइन्वेस्टमेंट रुका हुआ इस देश के भीतर में, अन्यथा आप एक सार्वजनिक कंपनी से जो पब्लिक सेक्टर की कंपनी है उसका पैसा भी दूसरी पब्लिक सेक्टर की कंपनी के घाटे वाले हिस्से को ऐसे ट्रांसफर करके एक बैलेंस की स्थिति लाना चाहते हैं, ठीक उसी तरीके से जैसे बैंकों का आपने मर्जर किया। और इसके पैरेलल में चाहे वो 370 हो, चाहे कश्मीर का मसला हो, अयोध्या का मसला हो, तीन तलाक का मसला हो या फिर नागरिकता का सवाल हो, हर सवाल को राजनीति साधने के लिए अगर किया गया और उसमें यह लेप दिया गया कि हमारे जहन में तो बिल्कुल ये आज से नहीं, विभाजन के बाद से था कि हम इसको इस रूप में साधेंगे और अब साध रहे हैं तो ये कोई नई चीज तो है नहीं, लेकिन उसके तौर तरीके जो अपनाए गए उसमें आपने इस देश के भीतर में नागरिकता के सवाल को लेकर धर्म को कहीं ना कहीं समावेश करके रखना चाहा। 370 का सवाल, उसमें आपने कॉन्स्टिट्यूशन को कहीं ना कहीं बंधक बनाने की स्थिति लाई और इसके पैरेलल में जो तीन तलाक और अयोध्या में राम मंदिर का सवाल था उसे भी आपने उस टेक्नोलॉजी और इस तकनीकी एस्पेक्ट में जो अदालती हिस्सा था उसके जरिए डाला, जिसमें समाज के सरोकार उससे खत्म हो गए। यानी सामाजिक सुधार की परिस्थितियाँ सिर्फ एक शख्स कर सकता है और उस शख्स के अलावे कोई नहीं कर सकता। इसीलिए इस 10 गलतियों को एक बार फिर से सुन लीजिए। एग्रीकल्चर का चौपट होना, रियल एस्टेट और मैन्युफैक्चरिंग का चौपट होना, जीएसटी का चौपट होना, बैंकिंग सर्विस का चौपट होना, अनऑर्गेनाइज सेक्टर का पूरी तरह खत्म होना, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज का इस देश में चौपट हो जाना, नौकरशाही की मोटी दीवार खींच देना, कॉर्पोरेट में हेल्दी कॉम्पिटिटिव सिस्टम खत्म कर देना, बीजेपी के में गवर्नेंस चलाने वालों को हाशिए पर डाल देना या मार्गदर्शक मंडल में ले आना, आरएसएस के एजेंडे को अपनाना लेकिन अपने गवर्नेंस और राजनीति को साधते हुए आगे बढ़ाना, जिससे समाज के भीतर की परिस्थिति ऐसी बन जाए जहाँ पर एक मोटी परिस्थिति आ जाए। और यही सारी परिस्थितियाँ हैं जिसे क्या मानेंगे आप, और अगर नहीं मानेंगे तो इसे सुधारेंगे कैसे, और अगर सुधारेंगे नहीं तो फिर वो कौन सी जादू की छड़ी है जिसके जरिए आप किसी नए एपिसोड को इस देश के भीतर पैदा करेंगे और उस एपिसोड के जरिए इस देश को बाकी सारे मुद्दे ढकने की परिस्थिति में आ जाए पूरा देश। क्या यह संभव है? हमें लगता है यह संभव हो रहा था 2015, 16, 17, 18 तक हो रहा था। 19 से चीजें डगमगाने लगी क्योंकि चुनाव जीतना था और उस चुनाव जीतने के वक्त में भी आपके पास इकोनॉमिक रिफॉर्म कौन सी चीज होती है इस दिशा में ध्यान बिल्कुल नहीं गया और सारी चीजें उस प्रोपेगेंडा का हिस्सा बन गई जिसमें जहन में सिर्फ यह था कि डेमोक्रेसी ही हम जीते हैं, लोकतंत्र को ही जीते हैं और इसका प्रोपेगेंडा किया गया। यानी इससे पहले ध्यान दीजिए, किसी भी सरकार ने, बीते 70 बरस का ही जिक्र कर लीजिए, किसी सरकार ने नहीं कहा कि हम लोकतांत्रिक हैं।
वो लोकतांत्रिक थे। वो लोकतांत्रिक अगर नहीं थे तो वहाँ पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ इस देश में इमरजेंसी लगाई गई। ये बताते हुए कि अब आपके हक हम छीन रहे हैं। यानी हम डेमोक्रेसी थे और इस दौर में डेमोक्रेटिक नहीं अगर हैं और हम अगर इमरजेंसी लगा रहे हैं तो उसकी ये वजह है, ये बताया गया। लेकिन मौजूदा वक्त में बिल्कुल एक अलग स्थिति है। यहाँ पर डेमोक्रेसी को जी रहे हैं, संविधान को ही जीते हैं। इसी प्रोपेगेंडा को करने में ऊपर से लेके नीचे तक पूरी कैबिनेट लगी रहती है। और वो कैबिनेट बार बार कहती है कि हम लोकतांत्रिक हैं, हम लोकतांत्रिक हैं। इससे पहले तो कभी किसी ने नहीं कहा। ठीक उसी तरीके से जैसे हमें ही देश प्रेम है, ये बताने की ज़रूरत क्यों है हमें ही देश प्रेम है और हमें ही देश, इतनी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर बताने की स्थितियाँ इस देश के भीतर वैसी पैदा कर दी गई जहाँ पर जब कोई व्यक्ति नौकरी करता है तो वह एक दबाव में रहता है कि वो नौकरी कर रहा है और उस नौकरी में वो बहुत सारे समझौते करता है। लेकिन झटके में इस देश के भीतर में जो ज़िंदगी जीने के तौर तरीके थे इस देश के नागरिक होकर और धर्मनिरपेक्षता के भाव के साथ संविधान को मानते हुए जीने के तौर तरीके थे, उसमें भी एक समझौता और चिल्लाहट भरी गूंज की सुनाई देनी चाहिए, ऐसी स्थिति पैदा की गई। यानी एक दबाव नागरिक के ऊपर हमेशा महसूस हो कि वह मौजूदा वक्त में एक ऐसी सत्ता के भीतर रह रहा है जहाँ पर सत्ता की अगर रूठने पर उसके लिए मुश्किल हो जाएगी। यह कौन सी परिस्थितियाँ हैं और इस परिस्थितियों को लाया गया और इसी के अब जो फॉल्स नजर आ रहे हैं, जो डाउनफॉल्स इस देश के भीतर नजर आ रहे हैं, अब उसे जरा पढ़ने की कोशिश कीजिए। इस देश के भीतर जो नौकरी कर रहे हैं, स्थिति यह है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के भीतर जो लेबर ऑर्गेनाइजेशन एक काम करता है जिसका दफ्तर लोधी रोड में है, वहाँ के परमानेंट कर्मचारियों को भी वेतन दे पाने की स्थिति में यह सरकार नहीं है। इससे पहले रिजर्व बैंक से आपने एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए लिए, अब आप पैंतालीस हजार करोड़ रुपए फिर मांग रहे हैं। लेकिन सवाल है कि एक तरफ महँगाई बढ़ रही है, दूसरी तरफ आपके खर्चे कम नहीं हो रहे हैं। आपके पास कोई फार्मूला नहीं है क्योंकि वो फार्मूला एपिसोड नहीं है। आपने एपिसोड को जिया और उस एपिसोड के जरिए आपने इस देश में हमेशा एक के लकीर के आगे एक दूसरी मोटी लकीर खींची है जिससे हर मुद्दा धीरे से दब जाए और एक नया मुद्दा उभर के सामने आ जाए। इसीलिए महँगाई दर जो मौजूदा वक्त में है, याद कीजिए 2014 में बड़े-बड़े नारों के साथ पोस्टर दिल्ली में भी चिपके हुए थे, बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। ये 2013-14 का वक्त था। उसी पोजीशन में यह देश दोबारा पहुँच गया। उस पीरियड में चले जाइएगा तो महँगाई दर सात दशमलव तीन चार फीसदी थी और आज की तारीख में महँगाई दर सात दशमलव तीन पांच फीसदी है। यह तो ओवरऑल महँगाई दर है खुदरा क्षेत्र की, और उसके भीतर अब स्थिति पहली बार डामाडोल है जब थोक क्षेत्र में भी महँगाई दर बढ़ गई है। इसका मतलब यह है कि कल तक जो एक परिस्थितियाँ थी कि थोक और खुदरा के बीच का जो बिचौलिया था वो सत्ता के साथ खड़ा था, अब इस देश के भीतर इकोनॉमिक क्राइसिस ऐसी आई है कि थोक और खुदरे के बीच में जो बिचौलिए कमाते थे, अब उनकी स्थिति भी नाजुक हो रही है। क्योंकि जरा समझने की कोशिश कीजिए, जुलाई में थोक महँगाई दर थी 1.08 परसेंट और खुदरा महँगाई दर 3.15 परसेंट थी। और वो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते 1.08 से बढ़ते बढ़ते दिसंबर के महीने में, यानी पिछले महीने में पहुँची है थोक दर 2.59 परसेंट और महँगाई दर आ गई है 7.35 परसेंट। अभी भी पाँच परसेंट का अंतर है। दुनिया के किसी हिस्से में आपको ऐसा नजर नहीं आएगा कि थोक दर और महँगाई दर के बीच में पाँच फीसदी का अंतर, अभी भी ये पाँच फीसदी का, इसका मतलब बिचौलियों की भूमिका अभी भी इस देश के भीतर बड़ी मजबूत है, आप उसे खत्म नहीं कर पाए। और स्थिति धीरे धीरे यह है कि वेजिटेबल यानी सब्जी जो है उसकी महँगाई दर साठ फीसदी तक बढ़ गई। असंभव सी परिस्थिति है, देश के हिस्से में कभी भी इतनी तेजी के रफ्तार के साथ महँगाई नहीं बढ़ी है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो कि फूड इन्फ्लेशन कहा जाता है, जो जिंदगी के साथ खाने पीने के साथ जुड़ी रहती है, वो अगर पिछले साल दिसंबर में 218 में 18 के दिसंबर में 2.11 परसेंट थी। जनवरी में आइएगा, जनवरी 2019 में तो माइनस टू पॉइंट टू फोर परसेंट था और आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं ये 14.12 परसेंट है दिसंबर 2019 में। ये जरा जहन में रखिएगा, ये पूरी महँगाई दर जो हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बता रहे हैं, इसका मतलब यह है कि जनवरी में महँगाई दर और बढ़ने वाली है, क्योंकि इसमें पेट्रोल डीजल की कीमत में इस दौर में जो खाड़ी का संकट शुरू हुआ है, पांच रुपए तक जो पेट्रोल डीजल की कीमत बढ़ी है, उसका हिस्सा नहीं डाला गया है। तो महँगाई और स्थिति में अगर इसके भीतर झांकना चाहते हैं तो मौजूदा वक्त में जो घर में खरीदे जाने वाले सामान होते हैं उसमें 1.7 परसेंट का इजाफा सिर्फ एक महीने में हुआ है। हाउसिंग के भीतर, घर के भीतर जो इन्फ्लेशन होता है, यानी जो महिलाएँ जो घर चलाती हैं, उसमें साढ़े चार परसेंट की वृद्धि आ गई है। जो इलेक्ट्रिसिटी और दूसरा जो अलग कपड़े और संसाधन होते हैं उसमें डेढ़ फीसदी की बढ़ोतरी आ गई है। जो दाल है उसमें साढ़े पंद्रह फीसदी की बढ़ोतरी एक महीने के भीतर इस दौर में आई है। जो कोर इन्फ्लेशन है वह भी 3.7 परसेंट बढ़ गया है। जो फैक्ट्री आउटलेट है, फैक्ट्री अपने तौर पर जो जाति करती है, वो अगर पिछले यानी 2018 से अभी की तुलना में कीजिएगा ढाई परसेंट वह भी बढ़ गया है। अगर इस स्थिति में है तो इन सब के बीच रिजर्व बैंक से सरकार को पैसा चाहिए। ये वही सरकार है जिसने एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए लिए थे। अब आप देखिए, याद कीजिए, जब अब आपको घड़ी को घुमाना होगा, हम क्यों कह रहे हैं कि किसी भी क्षेत्र को संभाल पाने की स्थिति में यह सरकार नहीं है। यहाँ पर हम आपको एक उदाहरण दे देते हैं। अर्जेंटीना में यही स्थिति 2010 में आई थी। उस वक्त आर्थिक संकट गहराया और वहाँ की सरकार ने, वहाँ का जो केंद्रीय बैंक है उसके गवर्नर को कहा कि जो भी पूंजी है वो सरकार को दे दो। उसने पूंजी दे दी और अर्जेंटीना धीरे धीरे डिफॉल्टर की स्थिति में आ गया। और भारत की मौजूदा वक्त में स्थिति यह है कि वह रिजर्व बैंक से लगातार पैसे चाह रहा है और बैंकिंग सेक्टर खत्म होने की कगार पे आकर खड़ा हो गया है। उर्जित पटेल ने क्यों इस्तीफा दिया? उस दौर में शक्तिकांत दास को क्यों बना दिया गया? ये जो एक पूरी की पूरी स्थिति है, हमें लगता है कि एक ऐसी स्थिति में आ गए हैं जहाँ पर केंद्रीय बैंक जो इस देश के भीतर है, उसका, उसकी स्वतंत्रता का सम्मान ये सरकार नहीं करती है। बैंकों के एनपीए को कैसे संभाला जाए आप नहीं जानते हैं। उद्योगों पर क्या असर पड़ रहा है इसको संभालने की स्थिति में आप नहीं है, रोजगार नहीं मिल पा रहा है, इसे नहीं संभाल पा रहे हैं, जो रोजगार था वह भी नहीं हो पा रहा है, संभल पा रहा है, वहाँ पर कहीं वेतन नहीं है, कहीं पर नौकरियाँ जा रही हैं, उसे भी आप नहीं संभाल रहे। यानी इकोनॉमी जो है आपकी अगर सुलग रही है तो इसमें रुपया आपका एशिया में सबसे खराब परिस्थिति में आकर खड़ा हो गया है। ये सारी परिस्थितियों के समावेश में हमको लगता है अगर आप फिर से बैंक की दिशा में झांकते हैं तो खुद सरकार ये मान रही है कि हमारे पास आर्थिक सुस्ती जो कंपनियों के भीतर है, प्राइवेट सेक्टर में है, पब्लिक सेक्टर में है, हमारे पास लगभग पंद्रह लाख अस्सी हजार नौकरियाँ और कम हो जाएँगी पिछले साल की तुलना में इस साल, और सरकारी नौकरियों में उनचालीस हजार रोजगार के मौके और कम हो जाएँगे। ये सरकार खुद कह रही है और ये एनएसएसओ का डाटा और एसबीआई के डाटा के जरिए हम आपको बतला रहे हैं। अगर ये स्थिति है तो फिर वह लोग जो आंदोलन करते हैं इस देश के भीतर कि हमें आरक्षण चाहिए रोजगार में, अरे जनाब रोजगार नहीं बचेगा तो आरक्षण कहाँ से होगा? ये ठीक वैसा ही संकट है, संविधान ना रहेगा तो नागरिकता का सवाल आप कैसे भी उछालते रहिए, यही इस देश के भीतर का सबसे बड़ा सवाल है कि आप इस देश की आत्मा को खत्म कर रहे हैं और देश में रहना एक दबाव के तहत है कि हमारी सरकार है, हम जैसा कहें उसी लिहाज से चलो। ये जो ईपीएफओ के जो आंकड़े बतलाते हैं उसमें पंद्रह हजार मंथली कमाई का ही डाटा है कि लगभग पंद्रह लाख अस्सी हजार नौकरियाँ इस दौर में कम हो जाएगी। स्थिति इतनी विकट है, जो पलायन इस देश के भीतर रोजगार के लिए होता है, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, झारखंड और कुछ हिस्सा बंगाल का, ये लोग जो शिफ्ट करते हैं ये पंजाब जाते हैं, गुजरात जाते हैं, कर्नाटक जाते हैं, महाराष्ट्र जाते हैं। लेकिन ईपीएफओ का डाटा बता रहा है कि जो काम की खोज में वहाँ पर गए, अब स्थिति यह है कि पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक में उनके अपने लेबर के लिए काम नहीं है। तो पहली स्थिति डाटा ये निकल कर आया कि जो मजदूर इन जगहों पर जाकर काम करते थे, छह सात ऐसे राज्यों से जहाँ की इकोनॉमी और काम जहाँ पर नहीं है, अब वो पैसा तो भेजना दूर, पैसा भी नहीं भेज पा रहे हैं और उनका रिवर्स पलायन भी हो रहा है, वापस घर की तरफ लौट रहे हैं क्योंकि इन जगहों पर रह के उनकी जिंदगी नहीं संवर सकती है। स्थिति दिल्ली की भी कमोवेश यही है, दिल्ली में भी कोई काम नहीं बच पा रहा है, खासतौर से जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम था वह पूरी तरह बंद हो गया है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े मजदूरों के पास काम नहीं है। और इतनी बड़ी तादाद में अगर हर राज्य प्रभावित हो रहा है और स्थिति यह आ गई है कि बेरोजगारी की दर में हरियाणा टॉप पर है सत्ताईस दशमलव छह फ़ीसदी। किसी भी देश के भीतर जब उफान होता है, वहाँ पर मास स्ट्रगल शुरू होता है, जहाँ आंदोलन की शुरुआत होती है और देश के भीतर राजनीतिक सत्ता को पलटने की परिस्थिति आती है, तो बेरोजगारी दर 10 से 15 परसेंट जब आ जाता है, स्थिति डावाडोल होने लगती है। मौजूदा वक्त में हमारे राष्ट्रीय तौर पर बेरोजगारी दर अभी 8 परसेंट तक छू रही है, लेकिन कुछ राज्यों की स्थिति 8 परसेंट से ऊपर है। हरियाणा सत्ताईस दशमलव छह फ़ीसदी, हिमाचल बीस दशमलव दो फ़ीसदी, झारखंड सत्रह फ़ीसदी, राजस्थान पंद्रह फ़ीसदी, दिल्ली में भी बेरोजगारी दस परसेंट के ऊपर है, ग्यारह दशमलव दो फ़ीसदी है। बिहार में भी यह दस परसेंट, दस दशमलव सात फ़ीसदी है। उत्तर प्रदेश में भी लगभग साढ़े नौ फ़ीसदी है। तो एक स्थिति इस देश के भीतर यह है कि युवा क्या करे। युवा के सामने इतना भयानक संकट है और घर के भीतर परिस्थितियाँ ऐसी हैं जहाँ पर हर चीज महँगाई के दायरे में है। इसको हम लोग कहते हैं स्टैगफ्लेशन। यह ऐसा होता है जिसमें बेरोजगारी बढ़ जाती है, महँगाई बढ़ जाती है, दमांग लोगों के पास नहीं बसती, यानी जेब में पैसा नहीं है तो कहाँ से चीजें लेकर आए, और जो महँगाई भत्ता सरकार देती है उसके लिए भी पैसा नहीं बचता है। लेकिन महँगाई भत्ता भी इस देश के भीतर का एक ऐसा सच है जिसमें 50 लाख कर्मचारी आते हैं और 60 लाख पेंशनधारी आते हैं, यानी एक करोड़ दस लाख लोगों को ही डीए जब मिलता है तो उससे एक लाभ मिलता है, एक राहत मिलती है। लेकिन मौजूदा वक्त की परिस्थिति इसलिए डराने वाली है, सरकार के पास जितनी भी रिसिप्ट है और सरकार उन रिसिप्ट्स के जरिए जो भी बजट बनाती है, उन बजट में वेतन और पेंशनधारियों को जो सुविधा और वेतन मिलता है, पेंशन जो मिलती है, वो रकम अगर जोड़िएगा इस देश के भीतर में तो वो साठ फीसदी चली जाती है। यानी जिस दौर में भारत युवा है, उनतीस साल एवरेज है, उस दौर में उस युवा के लिए इस देश के बजट में खर्च करने के लिए 40 परसेंट से भी कम का पैसा है, जिसकी तादाद इस देश में 60 परसेंट से ज्यादा की है। और जो लोग काम कर चुके हैं, जो काम कर रहे हैं, उनको वेतन देने के लिए सारा पैसा हमारा चला जाता है। हमने कोई इकोनॉमी इस रूप में डेवलप ही नहीं की, हम उस रिफॉर्म की दिशा में गए ही नहीं जहाँ बड़ी तादाद में इस देश की इकोनॉमी खुद को लगातार डेवलप करने की परिस्थिति में आए। स्थिति इस देश के भीतर सरकार इस तरीके से चला रही है जहाँ पर चलती हुई प्राइवेट कंपनियाँ भी अब अपने पैसे को नहीं लगाना चाहती है, क्योंकि आने वाले वक्त में अगर बाजार में मांग नहीं है, आने वाले वक्त में अगर उनका माल कोई खरीदेगा नहीं, आने वाले वक्त में अगर मौजूदा में वो खर्च कर देंगे तो पैसा कहाँ से पूर्ति होगा, तो उन्होंने भी लोगों को निकालना शुरू कर दिया है। तो एक ऐसा युवा भारत हमारे सामने खड़ा है और शायद इसीलिए जब हम बैंकिंग सर्विस पे आते हैं तो आपको यहाँ पर समझना होगा कि हमारी बैंकिंग सर्विस के भीतर में कई सवाल बार-बार उठे और बोर्ड के सदस्य उनको भी बदल दिया गया। याद कीजिए, आरबीआई बोर्ड के एक सदस्य हुआ करते थे नचिकेत मोर, दो साल पहले उन्हें हटा दिया गया, जो क्योंकि वह सरकार के जो नियामक स्थापित करने के जो फैसले आरबीआई के भीतर पेमेंट के लिए लिए जा रहे थे उसका वो विरोध कर रहे थे। अब इस स्थिति में देश आ गया कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स पे पैसे पहले पीएमसी का गड़बड़ था। आज जानकारी आई कि श्री गोविंद राघवेंद्र सहकारा बैंक नित्यानंद जो बेंगलोर का है उस पर रोक लगा दी गई है, उसमें पैसा नहीं डाल सकते हैं, निकाल सकते हैं तो आप सिर्फ पैंतीस हजार रुपए ही निकाल सकते हैं। ये एक क्राइसिस की स्थिति है और ये क्राइसिस की स्थिति आप कौन सी उड़ान भरना चाहते हैं? इस देश का इवन एविएशन सेक्टर भी अब स्थिति नाजुक हो चली है। स्थिति यह है कि एयर इंडिया 500 मिलियन डॉलर के घाटे में है, विस्तारा 150 मिलियन डॉलर के घाटे में है, एयर एशिया इंडिया जो है वह 660 मिलियन डॉलर के घाटे में है। सिर्फ गो एयर और इंडिगो ही लाभ में है। गो एयर को लगभग 25 से 30 मिलियन डॉलर का लाभ हो रहा है, इंडिगो का 70 से 90 मिलियन डॉलर का लाभ है। लेकिन 2020 की परिस्थितियां एविएशन सेक्टर तक में आपको रुलाने वाली है कि 600 मिलियन डॉलर का नुकसान प्रोजेक्टेड है। इस दौर में आपको जो ब्रेंट क्रूड प्राइस है वो बढ़ रहा है, लगभग पैसेंजर्स की कमी आ रही है, जो पिछले साल लगभग दो डिजिट में रहता था वो 4.5 परसेंट पे आ गया है। इन्हीं सब के बीच में जो एयरक्राफ्ट इंडिगो का था उसके जो ए थ्री ट्वेंटी एयरक्राफ्ट जो थे उसके इंजन की गड़बड़ियां हैं, उसकी तादाद 98 है। कि जमीन से लेके आसमान तक की परिस्थितियों में तो सवाल यह है कि अगर हम कलकत्ता पोर्ट का नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर देते हैं तो इससे क्या होगा? श्यामा प्रसाद मुखर्जी के गांव में जाकर उनके पुश्तैनी लोगों से मुलाकात तो कर लें एक बार, जो दिल्ली से सटे हुए मथुरा में है और बहुत कम दूरी पर है, और वहां के गांव की परिस्थितियां भी तो देख लें। इसका मतलब यह है कि जो आवरण इस देश में लगाया जा रहा है, ये सरकार सिर्फ ढोल पीट रही है क्या कि डेमोक्रेसी को हम जीते हैं कहने के लिए और बताने के लिए उस पर भी पैसा खर्च किया जाता है हमारे यहां कि हम डेमोक्रेसी को जी रहे हैं, जबकि स्थितियां यह है कि आप डेमोक्रेटिक नहीं है। संवाद की स्थितियां इस देश के भीतर खत्म कर दी गई है। और इसीलिए कहा जा रहा है कि मौजूदा वक्त के छोटे छोटे इलाकों से जो विरोध के स्वर हैं वो सिर्फ क्या जेएनयू को लेकर हैं, क्या सिर्फ नागरिकता के सवाल को लेकर हैं? लोग अब निकल रहे हैं कि उनके भीतर एक आवाज है। अंधेरा इतना घना है कि दूर चमकती हुई एक विरोध भी एक रोशनी के तौर पर हर किसी को नजर आने लगी है। और शायद इसीलिए कहा यह जाता है कि जब दूर में एक रोशनी हो और अंधेरा घना हो तो वो चमकती है, और दूसरी तरफ जो बुझता हुआ दिया है वो आखिरी वक्त में बहुत जोर से चमकता है। और शायद इस स्थिति के भीतर में हमको लगता है एक आखिरी बात आपको जाननी चाहिए। हैदराबाद में जन्मे, हैदराबाद में पढ़े लिखे, हैदराबाद से आगे बढ़ते हुए दुनिया के मानचित्र पे जिसकी पहचान एक बेस्ट इकोनॉमिक्स के तौर पर है, टेक्निकल एस्पेक्ट में उसकी पहचान है, उस शख्स का कहना है कि जो नागरिकता का कानून है वो भारत की विविध संस्कृति के खिलाफ है, ये बुरा है और उसका भी हम विरोध कर रहे हैं। इसका नाम है सत्य नडेला। ये माइक्रोसॉफ्ट के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं। लेकिन आप कल्पना कीजिए जो हैदराबाद में रहा, हैदराबाद की परिस्थितियों को जिया और उसने इस बात का जिक्र किया कि मैंने उस तमाम संस्कृति को भोगा है जिसके भीतर हमारे लिए क्रिसमस भी उतना ही महत्वपूर्ण था जितना दीपावली थी, दीपावली भी उतना महत्वपूर्ण था जितनी ईद थी। तो हम किस परिस्थिति में आज खड़े हो गए हैं ये जरा समझने की कोशिश कीजिए और सोचिए, क्या वाकई ये देश चल रहा है या सरकार जनता के लिए इस देश को चला रही है? ये सवाल है आपके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया।